हाई गैस और वेलकम बाग तो यारून चनल दीपक यादव साइस अकेडमी और वेलकम टू दी डेली हिंदू न्यूज एंड एडिटोरियल एनालेसस अफ सेकेंड ओफ डिसेंबर ट्वटी ट्वटी तो आज है तारिक 2 दिसंबर 2020 और है वेडिनस डे देखेंगे आच का The Hindu Complete Newspaper, The Hindu Complete Newspaper को एनलाइस करेंगे और लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगो ये Complete The Hindu Newspaper की PDF चाहिए तो मैं बताता हूँ आपको कहां से डाउनलोड करना है तो सबसे पहला आप लोगो डाउनलोड करना है टेलिग्राम और फिर सर्च बॉक्स में टाइप करना दीपक हियादव IAS Academy As you can see आप लोगो ऐसा चैनल दिखेगा इस पर सिंपली क्लिक करो और नीचे जॉइन का उप्शन आ रहा होगा जॉइन कर लेना अगर आपको इस चैनल नहीं मिलता है तो don't worry इस चैनल का लिंक मैंने आप लोगो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है टेलिग्राम लिंक के नाम से तो उस लिंक के ओपर क्लिक करो और जाकर इस चैनल को अभी कभी जॉइन कर लो तो यहां पर आपको डेली बिस्स पर दाहिंदू न्यूस पेपर तो मिलता है साथी साथ इसमें जो हमारे current affairs आते हैं उसका एक static portion प्रोवाइड करवा दिया जाता है जहां से सबसे ज़्यादे questions बनते हैं और गाइस यहां पर 10,000 से भी ज़्यादा लोग जुड़ सुके हैं तो आप भी जाकर जुड़ सकते हैं मैं एक नमूना बताता हूँ जैसे आज हमारे नियूस पेपर में GST के बारे में बताया गया है तो आपको यहां पर पूरा पूरा background portion दे दिया है कौन से GS paper में आता है ठीक है कौन कौन से UPSC में syllabus में कैसे आप link करोगे तो यह सारी चीज़ आपको यहां पर provide कर दी जाती है और आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने चनल को subscribe नहीं किया है तो नीचे red color का button आ रहा होगा चैनल को subscribe कर लेना आपको कुछ नहीं करना बस अपना एक छोटा सा support दिखाना है by subscribing this channel अगे बढ़ते हैं उसके बाद सबसे पहले हम लोग questions लेंगे जैसा कि daily basis पे हम लोग कुछ questions को लेते हैं map based question तो आज आपको map में जाकर देखना है Nigeria को Nigeria बहुत जादे news में है जाकर देखो और यहाँ पर जो इसकी आसपास की neighboring countries हैं उन countries का नाम नीचे comment section में जरूर type करना जिससे मुझे पता चलेगा आपने Nigeria को जाकर map में देखा है तो जरूर देखना important है निउस में बहुत है Nigeria जाकर सभी लोग देखेंगे और comment भी सभी लोग करेंगे और हमेशा की तरह मैं आपसे यही कहूँगा कि जो आज का वीडियो का like का target हम लोगोंने 450 likes करक रख रखा है तो आप अपना support दिखा सकते हो सिर्फ और सिर्फ एक like करके जाना है अगर वीडियो पसंद आए तो अगे आगे बढ़ते हैं चलो page number 1 पे हमारे पास 2-3 articles है highlight कर रखे हैं अब आपको highlighted newspaper मिल ला है खुश हो आप है ना चलो अब यहाँ पर सबसे पहला article GST के बारे में बताया गया है GST का जो inflow है वो top 1 lakh करोड रुपीज का देखने को मिला है second मन्त में मैंने बताया था October में GST का 1 lakh करोड रुपीज का turnover चला गया था October मन्त का उसके बाद क्या हुआ November आया November का भी जो इहाँ पर inflow है वो 1 lakh करोड रुपीज का चुगा है देखो GST जब लागू करी गई थी उसका main target ये था कि हमारा मन्तली जो है 1 lakh करोड रुपीज जनरेट हो जाना चीए ठीक है तो फिर अभी हाँ पर 2 महीने से successful ये काम हो रहा है otherwise जब उससे पहले time था वो GST का collection बहुत ही जादे down था आप लोगों पता है क्यों down था सभी लोगों कोरोना की वज़े से कोविड 19 की वज़े से यहाँ पर GST का collection बहुत ज़ाज़े down चला गया था now उसको हम लोग अब recover होते वे देख रहे हैं October में recover हुआ November में again recover होता वा नजर आया है तो यहाँ पर आप लोग देखोगे कि जो GST revenues है from the goods and service tax यह cross कर चुका है 1 lakh करोड रूपीज इना second month और कितने रूपीज यहाँ पर collect करे गए हैं 1 lakh 4,963 करोड रूपीज collect करे गए हैं November 2020 का और यह higher है यानि October का जो collection हुआ था उससे भी यह 1.4% higher है यानि की GST का collection हमारा daily basis पे monthly basis पे improve हो रहा है जो कि हमारे लिए बहुत अच्छी बात है चलो अब यहाँ से देखो question कैसे बन सकता है देखो यहाँ पर improve हो रहा है that is not matter अब यहाँ पर यह matter नहीं करेगा it doesn't matter यहाँ पर अब यह जो matter करने वाला है वो है GST ठीक है यह goods and service tax है क्या बहुत से लोग को अभी भी नहीं मालूम है बहुत से लोग को clearly मालूम है तो देखेंगे GST है क्या चलो डीटेल में सबसे पहले यहाँ पर आपको topic देखेगा GST goods and service tax GST paper 3 के point of view से important अगर आप लोग UPSC की तारी कर रहों तो आपको मालूम होना चाहिए GST paper 3 के अंदर में हमारा economy का section आता है उसके अंदर GST है साथ-साथ अगर आप लोग UPSC का syllabus देखोगे तो उसमें यह सारे topics हैं जैसे कि government policies and interventions growth and development, constitutional bodies तो आप अपना GST का topic इन सारे syllabus के topic से link कर सकते हो आपको link करना आना चाहिए जैसे कि current affair हमारा GST है अब हमने इसको link कर दिया अपना syllabus से अब बात करते हैं सबसे पहले introduction देखें तो भाई जो goods and service tax है यह एक value added tax है जो की charge कर जाता है जादतर goods, services sold for domestic consumption जो देखो बेचा जाता है उसके उपर यहाँ पर GST लगाए जाती है for example मैं आपको बताता हूँ यह हो गया हमारा seller यह हो गया purchaser ठीक है तो यह क्या करेगा यह बेचेगा product को यह क्या करेगा यह consume करेगा product को अब क्या होगा जब यह बेचेगा तो यह GST तो यही charge करेगा तो supply side पे GST चार्ज करेगा और यह GST पे करेगा ठीक है तो basically हाँ पर ही कहना है कि जो GST है वो selling side से यहाँ पर लगाई जाएगी जब यहाँ पर कोई goods होया products बेचा जाएगा for the domestic consumption simple आगे आते हम लोग देखते है क्या-क्या features है GST के सबसे पहली चीज बिल्कुल वोई जो भी हमने डिसकस करा supply side पे यह applicable होगी जो supply करेगा वो GST लगाएगा मैं आपको कोई समान बेचूंगा ठीक है suppose मैं आपको कोई समान बेच रहा हूँ तो उस पे GST मैं ही तो लगाऊंगा आप लोग तो पे करोगे है ना क्योंकि मुझे उपर टेक्स देना पड़ेगा तो यहाँ पर ही supply side पे जो है यह GST लगाए जाती है applicable होती है supply of goods or services और against the old concept of the manufacturing of goods and sale of goods पहले क्या होता था पहले हमारे पास wet लगता था आपको बता होगा wet लगता था उसके बाद हम लोगों ने बदल के GST लगाया अब यहाँ पर GST के अंदर काफी सारे बदलाव आ गए हैं आप लोगों को मालूम होगा सबसे पर आप यहाँ पर हमने डिसकस कर लिया supply side पर लगती है दूसरी चीज़ यहाँ पर देखने को मिलेगा destination based tax मतलब भाई यह consumption tax है यानि कि आपको यह consume करोगे तो उसके लिए tax pay करोगे दूसरा चीज़ यहाँ पर यह हमारा third feature है dual GST यहाँ पर आप लोगो दो तरीके की GST देखने को मिलेंगी वैसे तो तीन तरीके की GST देखने को मिलती है बट यहाँ पर यह dual GST का concept भी आ चुका है GST के साथ वो क्या है CGST, SGST यह बहुत लोगों समझ मनिया था तो देखो समझो CGST क्या है हमारी Central Goods and Service Tax SGST क्या है States Goods and Service Tax अब यहाँ पर क्या होगा मान लो किसी भी राज्य के अंदर मान लो हम लोग UP में है तो मान लो UP में या फिर कहीं भी एक्जाम्पल लेता है UP के अंदर UP के अंदर अगर कोई समान का यहाँ पर बेचा या खरीदा जाएगा तो उस पर CGST SGST दोनों लगेगा इसी वैसे यहाँ पर Dual GST का नाम दिया गया है अब यहाँ पर आप सोचोगे कि यार यह दोनों ही GST लगेगी तो तो प्रोड़क्ट बहुत महंगा हो जाएगा तो ऐसा नहीं है देखो कितना कितना परसंट है मालो कोई प्रोड़क्ट ले रहे हैं हम जिस पर 18% GST है ठीक 18% GST लगी भी है UP में मैंनो कोई प्रोड़क्ट लिया उस पर 18% GST है तो मैं पे करूँगा उसे 18% GST कैसे मुझे इस 18% GST में CGST और SGST दोनों देना होगा तो कैसे CGST हमारी हो जाएगी 9% और SGST हो जाएगी 9% अब यह जो 9% है यह चला जाएगा हमारे Central को यानि Central Government के इंदर सरकार को और जो यह 9% है यह चले जाएगा State Government को, राजय सरकार को तो यह है formula इसका यह concept इसका GST का इसमें Dual GST का क्या system है CGST और SGST जब आप किसी State के अंदर कोई Goods Purchase करोगे तो उसके आप दोनों ही GST पे करोगे और दोनों आधी-ाधी चली जाएगी उसके बाद यह IGST का concept क्या है देखो CGST, SGST का समझ में आ गया Now यह आप Integrated Goods and Service Tax क्या है यह तब लगाए जाएगा जब आप एक राज्य से दूसरे राज्य में कोई Goods बेच रहे हो ठीक है यानि कि मैं UP में हूँ मैं UP से क्व्या कर रहा हूँ महराश्टर में महराश्टर में कोई अपना समान बेच रहा हूँ तो GST जो है वो कहलाती है IGST तो वो क्या कहलाती है IGST यहाँ पर इस टेट का कोई लेना देना नहीं है यह direct central government को जाएगा ओके, now I hope आपको clear हो गया होगा C GST, SGST और IGST नाओ यहाँ पर आपको मालूम होगा कुछ हम लोगों ने rates जब GST लाई गई थी तो कुछ rate को fix कर रखा था कि जो cheaper product होगा, सबसे सस्ता होगा उस पर 5% GST लेगी, उससे थोड़ा सा महिंगा होगा 12%, उससे महिंगा होगा 16%, उससे महिंगा होगा 28% यहाँ पर इस तरीके से GST लगाई जाएगी आप लोगो इस चीज़े मालूम होनी चाहिए इसका थोड़े सी और काम की बात करते है GST council के बारे में जो article 279A है वो क्या बोलता है, जो GST council है वो यहाँ पर मतलब कि आप council बनाई जाती है, जिसमें members होते हैं तो वो form करी जाती है president के द्वारा ताकि जो GST है उसको govern करा जा सके, उसको देखा जा सके, उसको पूरी तरह से monitor करा जा सके, इस वैसे यहाँ पर council बनाई गई है, और इसके chairman is union finance minister of India इसका chairman कौन होता है, GST council का वो होता है, finance minister of India वित्मंत्री, अब यहाँ पर आपको मालूम होगा, आज के टाइम पर finance minister कौन है, निर्मला सीता रमन, ठीके तो फिर उसके बाद, अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, council जो है, is devised in such a way that center will have one third voting power and state have two third voting power, यहाँ पर ऐसा होना ही पड़ेगा ऐसा होगा, तब ही जाके यहाँ पर GST council यह conduct होगी उसके बाद, जो decisions है वो लिए जाएंगे three-fourth majority से, और उसके बाद, जो advantages बगरा बताएगा है, देखो advantages क्या है, सबसे पहले common market आजाएगा एक, ठीके और जो इतने पहले क्या होता था पहले जब wet लगता था, तो उसमें हम लोग धेर सारे taxes लेते थे, ठीके हर चीज़ का अलग-अलग, जब हमें business open करना होता था, तो हर चीज़ का हम लोग अलग-अलग tax लेना पड़ता था, फिर उसका tax pay करना पड़ता था, तो अब क्या हो गया, यहाँ पर यह system खतम करके, एक ही आ चुका है GST, अब आपको इसका ही license लेना है इसका ही tax pay करना है, simple यहाँ पर fundा हो चुका है, पहले यह काफी सारी परिशानी होदी तो जादे तर business open नहीं हो पाते थे, अब यहाँ पर यह simple सा fundा आ चुका है, तो जादे तर business को grow करने का यह concept लगाया गया है, इसके पीछे GST लाने को पीछे, तो यह सारी चीज़े हैं इसके लिए, ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं GST के बारे में हमने cover करा, काफी detail में हम लोगों ने जान लिया है complete GST को, अब आते हैं काम के उपर, ठीक है पहला article हम भी डिसकस कर लिया, second article है farmers के उपर, farmers continue protest कर रहा है, as no deal reached in talks with government देखो, यहाँ पर farmers को जो protest चलना है डेली के अंदर में, इसके उपर मैंने complete video बनाई है कल, अगर नहीं देखिए तो जाकर देखना, जो link है मैं नीचे description box में देदूँगा farmer protest के नाम से farmer protest के नाम से link के दे रहा हूँ description में, जाकर जरूर देखना, एक छोटी सी video बनाई है, 7-8 minute की है, उसे जाकर जरूर देखना, उसे मैंने detail में complete analyze कर रहा है farmers क्यों protest कर रहा है जादतर पंजाब farmers हैं जो कि protest कर रहा है, जादतर वो ही है हैं तो बहुत सारे farmers अलग लग जगा पर लेकिन जादतर वो ही है, ठीक है उसके बाद और भी एक दो चीज़े है जो कि आप देख सकोगे कि क्या-क्या demand है farmers की, ये सारी चीज़े मैंने उस video का अंदर discuss किया है जाकर देखना बहुत जादे important video है, तो यहां पर फिलाल बात यह है कि farmers को बात करने के लिए बुलाया था center ने, ठीक है, farmer के leader के, farmer के, तो उन leaders को बुलाया, बातचीत करने के लिए कि भाई, इन चीज़ों को resolve करा जाए, तो लेकिन यहां पर ये लोग माने नहीं, basically यहां पर center ने क्या बोला था, कि इन सरकार ने बोला, farmer से, कि जो ये farm bills हैं, इनके against यहां पर किस तरीके से इनको set up करने की बात करी गई थी, लेकिन जो farmer हैं, इसको मानने को, आप कह सकते हो, तयारी नहीं है बिल्कुल भी, और अपने protest पे लगे पड़े हैं, ठीके, तो अभी यहां पर, बातचीत थोड़ी वहुत हुई, उस बातचीत का कोई फल नहीं निकला है, ओके, आगे बढ़ते हैं, उसके बाद, next article आप लोगो यह दिखाई देगा, छोटा सा, no move for universal vaccination, यहां पर जो government of आपे बोला गया, और यह किस ने बोला, जो ICMR, Indian Council of Medical Research के आज के टाइम पर, Director General है, बलराम भरगवा, ठीके, उन्होंने यहां पर बोला है, और तो यहां पर अभी देखेंगे, हम लोग क्या-क्या देखने को मिलता है, अभी छोटा सा article था, आप लोग यहां पर पढ़ सकते हैं, पेज नमबर टू के ओपर, बिल्कुल खाली है, आप कुछ नहीं पढ़ना, यहां से हमाले important नहीं है, पेज नमबर थ्री के ओपर, यहां पर आजाता है, अपने लिए यही है, जो आप देख सकते हो, डेली में जो है, केसिस काफी जादे तेजी से निकल ले हैं, 4006 फ्रेश केसिस, 86 मोर डेट्स, यानि की 24-24 घंटे में 45-500 केस निकल ले हैं, तो आप जान सकते हो क्या हालत हो चुकी है, मैं जैसा कि बताता हूँ डेली वीडियो में, डेली की सबसे साथे फेस कर रहा है, समेट डेली, काफी जादा, ओके, उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट आर्टिकल छोटा सा ये भी बताया गया, कि ट्राइल आफ थ्री होमोपाथेटिक मेडिसेंस फॉर कोविड-19 तो बी कम्प्लिट बाइफ है, यहाँ पे हमारी सरकार ने ये बोला, कि जो तीन होमपाथिक मेडिसें के उपर काम चला है, और वो मेडिसें ज डेべलेप करी जा रही है कोविड-19 के लिए, कोरोना के लिए तीन होमपाथिक मेडिसें बनाई जा रही है, याद रखना ये February तक develop होगी और February के बाद ही आपर हम लोग को इसके बारे में disclose करा जाएगा और उसके बारे में हमें कुछ चीज़े मालूम चल सकती है उसके बाद page number 4 के उपर आते हैं पूरा पूरा advertisement है हमारे लिए important बिलकुल भी नहीं है page number 5 के उपर भी हमारे लिए कोई important चीज़े नहीं है now चलते हैं आगे और यहाँ पे आप लोगो card on picture देखने को मिलेगा newspaper के अंदर देखो कि आप यहाँ पे क्या है मोदी जी आ रहे हैं demonetization पे कोई खाली था मतलब कोई protest वगरा नहीं हुआ GST लगा कोई protest नहीं हुआ CAA अराम से clear कर दिया है मतलब कि यह सारी चीज़े clear करते वे आगा जितना भी कुछ हुआ है सब कुछ clear करते वे आ रहे है COVID-19 की वेस यहाँ पे यह भी सारी चीज़े clear कर ली now वो farm bills का रास्ता है यह सारी चीज़े जो है यहाँ से निकल कर आगे आप farm bills की बारी है इन लोगों भी साफ करके यह farm bills भी ऐसे ही है ऐसे ही रहने वाला है basically इस card on picture का यही कहना है now आगे बलते हैं now page number 9 के उपर आप लोगो यहाँ पे यह article दिखेगा जमू कश्मिर में elections हो रहे हैं आपको लोगों को पता ही होगा तो 48.6 turn out यहाँ पे जमू कश्मिर में इतनी जादे cold पढ़ने के बावजूद भी यहाँ पे काफी सारा votes जा रहा है यह देखने को मिल ला है कि आप लोगों को देखने को मिलेगा बंडी पोरा में सबसे जादे record हुआ है highest voting of 69.66% और अगर valley की अगर हम बात करें तो बंडी पोरा वैली में यहाँ पे highest record देखने को मिला है साधी साथ पूँच में देखने को मिला है 75.07% यहाँ पर यह जगाओ के नाम बता रखें किती-किती percent voting हो रही है उके ना उसके बाद आगे बढ़ते हैं और देखेंगे हमारे लिए क्या important है page number 10 के ओपर एक और article आता है यह वाला Serum Institute of India Retreat कर रहा है vaccine safety के बारे में यानि कि जो यह Serum Institute of India यह बार बार यह कह रहा है कि भाई vaccine safe है यह क्योंकि अभी आपको लोग को मालूम होगा Serum Institute of India के ओपर allegation से लगा दिये गए एक 40 साल के बज़र्ग के द्वारा यहाँ पर allegation लगाए गए बोला गया इसके 40 साल के बज़र्ग के द्वारा बोला गया कि जो इसकी vaccine थी जो Serum Institute of India की vaccine थी उससे मेरे बोड़ी के ओपर बुरा असर हुआ है negative effect पड़ा है तो यह सारी चीज़े हैं पर इनके द्वारा allegation लगाए गए थे नाओ यहाँ पर उसके बद जो Serum Institute of India है मैं आपको बता दूँ यह पूने के अंदर है और जो है दुनिया में सबसे ज़ादा vaccine बनाने वाला एक institute है वो है Serum Institute of India तो यह बार बार कहरा है कि भाई ऐसा कुछ भी नहीं है vaccine बिल्कुल safe है हम लोगों ने और लोगे उपर भी try करा है vaccine बिल्कुल safe है और जो है जो यह charges लगाए गए है इस institute के अगेंस्ट उसके लिए यहाँ पर यह institute लड़ेगा आगे तक ओके ना आगे बलते हैं उसके बाद page number same page पर यहाँ पर एक और आर्टिकल आता है यह वाला काफी सारे violations देखने को मिलना है चारधाम प्रोजेक्ट को लेकर अब यहाँ पर question उठता है यह चारधाम प्रोजेक्ट क्या है भई देखेंगे उससे पहले हम लोग जान लेता है यह क्या क्या violation हो रहा है Supreme Court ने बोला कि भई यहाँ पर काफी सारे violations हो रहे हैं गड़बडी देख रहे हैं चारधाम प्रोजेक्ट में उसके बाद यहाँ पर basically जो देखने को मिला यह है कि controversy क्यों आ रही है environmentalist group जो environmentalist का group है उसने यह point करा कि जो यह पहाड वगरा को काट काट के road बनाई जा रही है यह काफी जादा काट रहे हैं पहाड को ecosystem भरबाद कर रहे हैं यह सारी चीज़े हो रहे हैं तो यहाँ पर supreme court ने बोला कि यह violation हो रहा है by doing this project यह project के साथ साथ जई यह project चल रहा है आगे इसके साथ साथ काफी सारा violation भी देखने को मिल रहा है ओके आगे बढ़ता है क्योंकि supreme court ने पहले ही बोल दिया था जब यह project start हो रहा था तो कोई यहाँ पर environment को ख़दरा नहीं पहुचना चाहिए है तो जो supreme court का order है उसका violation की बात करी जा रही है basically now मैं आप लोग को बताऊंगे यहाँ पर चारधाम project क्या होता है तो चलो यहाँ पर discuss करेंगे चारधाम project के बारे में यह जो चारधाम project है यह कौन लेकर आ रहा है यह कौन connect कर रहा है ministry of road transport and highways जो है यह बना रहे है और इसमें क्या काम हो रहा है जो connectivity है वो बनाई जा रही है जो हमारे चारधामे में में लिए आप लोग को मालूम होगा केदारनाथ, बदरिनाथ, यमुनोत्री और गंगोत्री इन चारो धामों को connect कर जाएगा उत्रखंड के अंदर में और इस पे एक 60 रोड बनाई जाएगी बढ़िया सी और वो 12,000 करोड रुपे का यह project है 8-9 km की लंबी रोड बनाई जा रही है तो उसी रोड को लेकर, इसी चीज़ को लेकर यहाँ पर यह article न्यूस के अंदर है ना उसके बाद बराबर में एक article दिखाई देगा आप लोगो यह देखो, पाकिस्तान के अंदर अभी हम लोगों नहीं यहाँ पर जमूर कश्मीर वाले एरिया में हम लोगों ने टनल के प्रूफ देखे जो टनल प्रूफ आफ पाकिस्तान हॉस्टिलिटी सेज रहा है हां पर बोला जा रहा है कि जो बीएसेफ है उसको काविसरे सॉलूशन्स निकालने पड़ेंगे साथी साथ जो ड्रोन्स बगरा देखने को मिल लाए है जो ड्रोन्स को कैसे काउंटर करा जाएगा ये बीएसेफ को सोचना पड़ेगा जो हमारी बीएसेफ पुलिस है यानि कि जो इंडिया पाकिस्तान के बॉर्डर के उपर ये सारी चीज़े देखने को मिल लाए है जैसे कि ड्रोन्स का इस्तमाल हो रहा है बीएसेफ को ठीक है तो जो हमारी बीएसेफ बॉर्डर सेक्यूरिटी फोर्स उसको तो उसी के बारे में यहां पर बताया गया और ये सब चीज़े क्यों बताई गई क्यों कि यहां पर बीएसेफ डे भी मनाया जा रहा है उके ना उसके बाद आगे बढ़ते हैं आगे देखते हैं पेज नमबर 13 के उपर आते हैं देखें कि दुछ दुनिया दारी में क्या चल ला है सबसे पहले आप लोगो यहां पर यह वल आर्टिकल नजर आएगा चाइना और पाकिस्तान ने मिलकर मिलिटरी डील को साइन कर लिया है तो दोनों ही खतरनाक देश हैं दोनों ही हरामी हैं चाइना और पाकिस्तान उन्होंने मिलकर New Military Memorandum of Understanding को साइन किया ताकि जो यह मिलिटरी के आप कह सकते हो कि इनका जो क्या हो सकता जो बाइलेटरल कोपरेशन है वो जादा बड़तावा नजर आएगा क्या होगा चाइना डिफेंस मिनिस्टर और पीपल लिबरेशन आर्मी जनरल वी फैंगी मेट पाकिस्तान जो यहाँ पे पीपल लिबरेशन आर्मी के जो जनरल है वो किस से मिले पाकिस्तान के लीडर्शिप से इसलामबाद में और यहाँ पर यह सारी बाते हुई और एक डील साइन हो चुकी है जिसमें चाइना और पाकिस्तान मिलकर अपने मिलिटरी बेसिस को साथ में ग्रो करेंगे और क्या कहना है इसका बेसिक परपस क्या है जो यह deal हुई है इन दोनों की बीच में वो deal का क्या कहना है यह जो military to military relationship है इनको यह join इसलिए कर रहे हैं ताकि काफी सारे जो risk है इन लोग को challenges है उसको tackle out कर सकें अपने security interest के लिए हाँ पर यह sign करे जा रही है regional peace के लिए यहाँ पर sign करे जा रही है अपने protection के लिए य आपस में दोनों military deal को sign कर रहे है वाँ चलो आगे बढ़ते हैं उसके बाद और हमाले कुछ important उस पहनी page 14 के उपर business page पे आप लोग को देखने को मिलेगा economy related article है यहाँ पर यह वाला तो यह हमारा purchasing manager index के दौरा यहाँ पर देखा जा रहा है कि जो इंडिया की manufacturing है वो यहाँ नवंबर के अंदर down होती भी नजर आईए नवंबर की जो manufacturing है यह PMI बताता है कि जो तीन महीने से यहाँ पर low चल लई और यहाँ पर काफी सारा loss भी देखने को मिला है तो basically कुछ नहीं बहुता है गया इस article के अंदर सिर्फ क्या है manufacturing sector जो है वो हमारा down चल ला है और कुछ नहीं है ओके नाव चलते हैं अपने एडिटोरियल के ओपर और डिसकस करेंगे एडिटोरियल को important auditorials हैं दो तीन एडिटोरियल जो की बहुत ही important है बहुत हाँ बहुत जादे सबसे पहले हम लोग डिसकस करेंगे page number 6 के ओपर यह वाल एडिटोरियल अभी आप लोग को पता पढ़ लेना सब ही ने answer किया है बहुत अच्छे answer करें सम लोग ने ओके नाव जो शांगाई corporation organization है यह आपको पता होगा भी इसकी meeting होई तो इंडिया ने host किया इसे इंडिया ने host किया था इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नहीं गए थे प्राइम मिनिस्टर के जो यहां प साइट से भी पाकिसान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान नहीं आया था क्यों क्योंकि उसे मालूम चला इंडिया host कर रहा है तो उसकी वैसे वो भी नहीं आया नाव अगर हम बात करें इस शांगाई corporation organization में इंडिया ने किस चीज के ओपर बात रखी इंडिया ने बात अगली दिखाते हुए तो आप समझ सकते हो यहां पे यह स्यारी चीज़े बोले गई है और आपको पता है पाकिस्तान तो एकी इशू उठा रहा है किस चीज को लेकर जम्मू कश्मीर वाला इशू आप लोग को मालूम होगा और अभी OIC में भी यही situation होई थी organization of Islamic cooperation में जो जम्मू और कश्मीर का इशू सबसे जादे महाँ पर उठाया गया और जो उसकी next meeting है वो पाकिस्तान में होने वाली है यह सारी चीज़े मैं already cover कर चुका हूँ सुबह वाली वीडियो में सुबह जो daily current affair की वीडियो upload होई है पांच बजे वाली उसमें जाकर देखना महाँ बहुत important वीडियो होती है वो ना उसके बार next article यहां पर यह वाला नजर आएगा इस editorial में बात करी जा रही है slow progress के बारे में भाई देखो WHO team है यहां पर WHO को पता नहीं चला यहां पर COVID-19 को लेकर अभी अगर हम बात करें तो चाइना यह article इतना important नहीं है बढ़ फिर भी मैं आपको बताता हूँ यह है क्या देखो चाइना जो है हमेशा से uncover करता है छुपाता है ठीक है तो चाइना से हमेशा cover करके रखता है अपनी जो भी situation है तो उसको uncover करने के लिए यहां पर WHO को काम करना पड़ेगा ऐसे यहां पर पहले भी वाइरस आ चुके हैं जैसे कि पहला यहां पर अभी आप लोगो यह COVID-19 देखने को मिल रहा है इससे पहले भी इस तरीके के खतरनाक वाइरस पहले भी आ चुके हैं चाइना से ही तो फिर ऐसी चीज़ों को tackle out करने के लिए WHO को World Health Organization को step उठाना करेगा कि भाई इस चीज़ों को uncover करा जाए क्योंकि चाइना जो है कुछ बताता बताता है नहीं और cover करके चलता रहता है उसके बाद page number 7 के ओपर most important article यह वाला इस article में discuss करेंगे हम लोग business जो है यहां पर आपको पता होगा कि जो अभी RBI में एक हमारी internal group था उसने काफी सा क्रिटेसाइज करा जा रहा है तो यहां पर उसी को लेकर बात हो रही है जो business है यानि कि corporates हैं वो bank के लिए कैसे concern बन सकते हैं यानि कि corporates as a bank concern यह इसका topic यह हो सकता है यहां कि आप लोग को मालूम होगा चलो मैं आपको news में बताता हूं इस article को मैंने separately इसमें से important points निकाल और यहां पर आप लोग को यह articles प्रोवाइट कर दिया है यह नजर आएगा ठीक है corporate as a bank यहां पर इसका topic है तो यहां पर देखेंगे यह article आपके GSP3 के point of view से important है economy banking के point of view से important है basically यहां पर बात यह हो रही थी कि अभी news में क्यों है क्योंकि RBI जो Reserve Bank of India है इसने क्या करा इसक एक internal working group ने एक आप कह सकते हो जो इसके अंदर कई इस bank के अंदर से यहां पर members थे इस group के अंदर में और उस group ने क्या करा recommendation करा यानि recommend किया कुछ चीजों को लेकर तो उसके अंदर यहां पर recommendation यह था कि जो corporate हैं उनको यहां पर bank promoters बना देना चाहिए तो यहां पर इसको इसके लिए बात क्या है कि जो मतलब corporate जो बड़े-बड़े businesses हैं जैसे कि Reliance हो गया Tata, Adani यह सब लोग हो गये इन से यह सब जो है bank के अंदर आ जाए मतलब कि यह promoter बन जाए bank के एक तरीके से owner बन जाए bank के ठीक है यह bank को ले ओनर बन जाए bank के तो यहां पर यह situation काफी करना है इसे हम लोग देखेंगे सबसे बड़ी बात यहां पर पहला देखो concern क्या बताए गया पहला बताए concentration of economic power भाई Reliance, Tata, Adani ऐसे लोग के पास इतना पैसा पहले से ही है और यह लोग bank में अगर आ जाएंगे तो यह अपने फायदे को पर सबसे पहले देखेंगे अगर इन्हें जरूरत होगी तो जादा से जादा यह लोग पैसा खुद के लिए निकालेंगे ओके तो यहां पर इस तरीके से यूज करा जा सकता है इसको दूसरी चीज आप लोग को नज़र आएगी risk के बारे में कि यहां पर RBI always यहां पर क्या देखता है पहली बात equity देखी जाती है सब जगा पर लेकिन यहां पर जो काम के अंदर efficiency देखी जाती है लेकिन जैसे ही यहां पर सारी जो businesses हैं यह बड़े-बड़ी companies अगर आ जाती है तो फिर यहां पर यह काम बिगड़ जाएगा और यह क्या होगा देखो bad loans की situation काफी जादे देखने को मिलेगी क्यों इसी यहां पर बड़ी-बड़े-गर companies जिनके पास इतना पैसा है वो अगर banks के अंदर आ जाती है तो क्या होगा वो जादा से जादा अपना self interest के लिए self interest को देखेंगे अपने business को grow करने के लिए काफी सारी चीज़े देखी जाएंगी बिल्कुल सेम बात यहां पर next concern है connect lending यानि की मतलब की खुद के लिए conflict of interest तो यानि की खुद के लिए वो देखेंगे कि यहां पर अपने लिए क्या-क्या है उनके लिए जरूरत है और ज्यादतर वो अपने लिए यहां पर काम करेंगे अगर हम simple to house में देखें तो जो यह promoter bank यह क्या करने अगर यहां पर यह promot borrow कर सकते हैं ठीक है borrower भी है तो ऊपर से यहां पर पैसा borrow भी कर लेंगे तो यहां पर यह situation है कि इनके पास पहले से इतना पैसा है तो और जादे बुरी situation हो सकती है अगर यह लोग bank के अंदर आ जाते हैं तो यह इसका पूरा concern है नाओ यहां पर आप लोग को live example देखने को मिलेगा yes bank yes bank अभी recently में आप लोग को देखने को मिलेगा DHFL ICICI bank इन सब की यही situation हुई थी यह बूरी तरह से bad loans में first चुके थे क्योंकि हाँ पर क्या होता है ता loans ले लिये जाते हैं और फिर उसके बाद चुका है नहीं जाते हैं तो ऐसी situation देखने को मिल जाती है इसके बराबर में एक article है यह है किस चीज के बारे में no leverage for Biden on Iran यहाँ पर बात करी जा रही है कि भई देखो अभी आपको इरान में देखने को मिला क्या देखने को मिला इरान के top nuclear scientist को मार दिया गया इरान ने इल्जाम लगा दिया इसराइल के उपर अब यहाँ पर यह बोल elections लगा गये थे और Iran को क्या कर दिया गया था यहाँ पर nuclear deal से भी बाहर निकाल दिया गया था यह सारी चीज़न होई थी ये देखने को मिलेगी कि इरान कोई retaliation करता है यानि इरान मतलब कि अगर कोई step उठाता है इस तरीके से कोई बदला वगएरा लेने का अगर step उठाता है इसराइल के against तो फिर Joe Biden क्या कर सकता है? Joe Biden के दिमाग में इरान खटक सकता है और यहाँ पर काफी सारी problems देखने को मिल सकती है इरान को भी, basically वही चीज़ बोली गई है साइटिकली के अंदर आप लोग पढ़ सकते हो तो guys ही के साथ हुआ आज का हमारा दाहिंदू analysis पूरी तरह सामाप I hope आप लोग को मजाया होगा और अभी तक